Theocracy का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Theocracy का मतलब होता है धर्मतंत्र। धर्मतंत्र का मतलब होता है कि एक ऐसी सरकार जिसमें जो देश की जो शासन व्यवस्था है वो धर्म के अकॉर्डिंग चलती है, यानी कि धर्म के हिसाब से शासन चलाया जाता है। यानी कि theocracy is a form of government in which religious institutions और religious leaders hold political authority. यानी कि Theocracy एक ऐसी गवर्नमेंट होती है, ये गवर्नमेंट की एक ऐसी फॉर्म होती है जिसमें जो रिलीजियस लीडर्स हैं वही जो पॉलिटिकल पावर्स रखते हैं and the state's legal system is based on religious laws and principles. और जो देश है या राज्य है उसका जो सिस्टम है, जो लीगल सिस्टम है, कानून व्यवस्था जो है वो धार्मिक नियमों पर चलती है या धार्मिक नियमों पर बेस्ड होती है। In a theocratic system the government is typically ruled by divine guidance और religious doctrine and religious figures often play a significant role in shaping laws, policies and governance decisions. यानी कि जो धर्मतंत्र होता है उसमें जो सरकार है वो जो धर्म के रूल हैं, धर्म के जो नियम कायदे हैं उनके हिसाब से चलती है और इसमें जो धर्म के बड़े नेता होते हैं वो एक सिग्निफिकेंट रोल अदा करते हैं कानूनों को बनाने में, पॉलिसीज बनाने में और सरकार को चलाने में। तो ऐसी जो व्यवस्था होती है उसको धर्मतंत्र कहा जाता है और English में हम Theocracy कहते हैं। यानी कि जो ऐसा तंत्र होता है या ऐसी सरकारें होती हैं तो वहाँ पर अलग-अलग जो धर्मों का जो मुखिया होते हैं उस देश के, वही एक तरीके से सरकार चलाते हैं। जैसे कि अगर वेटिकन सिटी की बात करें तो वहाँ पर जो पॉप होता है, यानी कि जो चर्च का पॉप होता है, वही सरकार चलाता है। और इसी तरीके से कुछ और देश हैं जहाँ पर ऐसे ही जो सरकार है वो दो धर्म का मुखिया है या जो सबसे ऊंचे धार्मिक पद पर व्यक्ति होता है वही सरकार में भी मुख्य पद पर होता है। तो ऐसी जो व्यवस्था होती है उसको Theocracy कहा जाता है। इसके बारे में अगर और डिटेल से पढ़ना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।